बिहार के वासियों तयार हो जाएए क्योंकि बंगाल की खाड़ी से उठा चक्रवाद तूफान रेमल बिहार में कहर बरपाने वाला है सम्मुद्री टटो पर लैंड फॉल करते हुए रेमल की हवाएं 110 से 120 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से चल रही है और इसका असर बिहार में भी जल्द ही दिखने वाला है पटनस्थित आइमडी के विज्ञानिक कुणाल कौशिक मेटे ने बताया कि ये गंभीर चक्रवाती तूफान बिहार के पूर्वी इलाखों में में गर्जन, आंधी और हलकी से मध्यम बारिश लेकर आने वाला है मध्यम बारिश होने की समभावना है बिजली की चमक और 30-40 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से हवाय भी चल सकती है बाकी जिलों में तूफान का कोई असर नहीं दिखेगा बिहार के अधिकांश जिलों में गर्मी ने लोगों का जीना मुश्किल कर रखा है पूर्वी भाग के इन 12 जिलों को छोड़ कर बाकी सबी जिलों में होट डे का अलर्ट जारी किया गया है विज्यानिक कुनाल कौशिक मेटे के अनुसार मदूबनी, पूर्वी चमपारण, गोपाल गंज, बकसर और नालंदा जिलों में हीट वेव चलने की संभावना है वही पटना, दर्भंगा, रोहतास और नालंदा जिलों में होट नाइट ट्रेने की पूर्व संभावना है मौसम विभाग ने पूरे बिहार के लिए यलो अलर्ट जारी किया है 26 मई को बिहार के 14 जिलों में तापमान 40 डिगरी के पार दर्च किया गया इस दोरान गोपाल गंज में हीट वेब भी दर्च की गई टॉप पांच गर्म जिलों की बात करे तो बकसर सबसे ज्यादा गर्म रहा जहां दिन का अधिक्तम तापमान 43 डिगरी दर्च किया गया तो बिहार के लोगों इस चक्रवाती तूफान और भीशन गर्मी से बचने के लिए क्या करे सबसे पहले मौसम की अपडेट्स पर नजर रखे और सुरक्ष स्थान पर रहे ज्यादा से ज्यादा पानी पिये और धूप में निकलने से बचे लोकल 18 के लिए पटना से सचिदानन की रिपोर्ट